आज बनाएंगे साबूदाने की मसाला पूड़ी, जिन्हें आप व्रत में तो बनाएंगे ही, खाने में ये इतनी टेस्टी है कि आप इन्हें बगैर व्रत के भी बनाएंगे। इन मसाला पूड़ी को आप ऐसे ही चट कर जाएंगे। आप इन्हें लंच में या कहीं बाहर घूमने जा रहे हो तो बना सकते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ Like Subscribe जरूर करें। हेलो दोस्तों, मैं अंजू स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल Maa ki rasoi में। ये एक कटोरी sabudana लिया है, आप कप कटोरी कोई भी मेजरमेंट के लिए ले सकते हो। इसे ग्राम में नापे तो ये 250 ग्राम है। किसी साफ कपड़े पर डाल के अच्छे से पोंछ लें। अब इसे एक पैन में डाल के हल्का सा भून लेंगे। इसे हमें बस हल्का सा क्रिस्पी करना है, ज़्यादा नहीं भूनना ताकि इसका कलर चेंज ना हो। दो मिनट बाद गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा इसे मिक्सी के जार में डालकर बारीक पीस लेंगे। इसका हमें एकदम बारीक पाउडर बनाना है। पीसने के बाद इन्हें एक छन्नी में डाल के छान लेंगे। जो इसमें थोड़े मोटे साबूदाने के कोई बीज रह जाएंगे उन्हें अलग निकाल देंगे। sabudana अब बिल्कुल आटे की तरह बारीक हो गया है। इसे अब अलग बर्तन में निकाल लेंगे। इसे बाउल में निकालने के बाद यहाँ पे दो उबले आलू लिए हैं हमने, इन्हें कद्दूकस कर लिया, इन्हें डाल देंगे। इसी के साथ दो हरी मिर्च को बारीक काट लिया, इन्हें डाल देंगे। हम इन पूड़ियों में जो मसाले मिला रहे हैं वो व्रत के हिसाब से मिला रहे हैं। अगर आप कुछ और डालना चाहते हैं अलग से मसाले तो और भी डाल सकते हैं। कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। दो इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस कर लिया, इसे डाल देंगे। इसके साथ ही आधा चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अब इसे हाथ की सहायता से आलू और साबूदाने के आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे आलू के मॉइस्चर में ही मार लिया है। हमने इस आटे में बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो आप कुछ छींटे मार सकते हो। अब एक चम्मच घी लेंगे और इसके ऊपर अच्छे से लगा देंगे। मसाला पूड़ी के लिए आटा हमारा लग गया। अब इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। 10 मिनट बाद देख लेते हैं। आटा हमारा सेट हो गया। अब इसे थोड़ा हथेली से और अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि एकदम सॉफ्ट बन जाए। इस आटे में से एक गोला तोड़ेंगे। जितनी भी बड़ी आपको पूड़ी बनानी है, मोटी पतली, उसी हिसाब से। लोई में थोड़ा घी लगाएंगे। इसे इस तरह चकले पे फैलाते हुए। सारी लोई हमने बना के एक साथ ही रख ली है। इसे बेलन की सहायता से आराम से बेल लेंगे। इसमें हमें ज़्यादा जोर नहीं लगाना, सिर्फ हल्के हल्के हाथों से इसे बेल लेना है। आप देखेंगे इसके किनारों से ये हल्की हल्की फटी फटी सी हो जाती है। ये आटा ऐसा ही होता है। चाहे तो इस पूड़ी को ऐसे ही बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप इसे पूरी शेप देना चाहते हैं तो इस तरह का एक पूड़ी के साइज का ढक्कन ले लें। इसे हाथ से थपथपाते हुए इसे हल्का दबाएंगे और इसकी साइड से इन किनारों को निकाल देंगे। अब ढक्कन हटाएंगे और देखेंगे, देखिए बिल्कुल ज़बरदस्त पूड़ी बनके हमारी तैयार हुई है। इसी तरह बाकी पूड़ियों को भी बना लेते हैं। पूड़ी को आराम से इस तरह बेल लेंगे, फिर इस तरह ढक्कन से इसे थपथपाएंगे और इसके साइड से किनारों को निकाल देंगे। इस तरह पूड़ी बनाना बहुत आसान होता है साबूदाने की, वरना आप वैसे बनाएंगे तो बहुत ही फटी फटी पूड़ी बनेगी। इस तरह हमने बाकी पूड़ी भी बना के तैयार कर ली है। अब कढ़ाई को गैस पे गर्म होने रखेंगे। इसमें डालेंगे देसी घी। आप घी तेल कुछ भी ले सकते हो। घी जब अच्छा गर्म हो जाएगा गैस को मीडियम कर देंगे, पूड़ियों को डाल देंगे।
इस तरह पौनी से दबाते हुए इस पर गर्म घी डालेंगे, जिससे ये बहुत अच्छी फूल के तैयार हो जाएगी। अब इसे उल्टते पलटते हुए हल्का करारा होने तक सेक लेंगे। ये sabudane ki puri हैं तो इनका कलर ज़्यादा चेंज नहीं होता। अब ये हल्की ब्राउन हो जाए, इन्हें कढ़ाई से अलग निकाल लेंगे। इसी तरह सारी पूड़ियों को सेक लेंगे। साबूदाने से बनी ये मसाला पूड़ी बिल्कुल ऑयली नहीं होती। साबूदाने की मसाला पूड़ी बनके तैयार है। आप इन्हें हरी चटनी के साथ, टमाटो सॉस के साथ या ऐसे ही चाय के साथ किसी के भी साथ खाएं, बहुत अच्छी लगेंगी खाने में। मसाला पूड़ी को आप सफ़र के लिए भी बना के रख सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो Like, Subscribe, Share ज़रूर करें। धन्यवाद।